नमस्कार दोस्तों मैं मन्जू हलदवानी उत्राखंड से सर्दियां जाने वाली हैं और गर्मियां आ चुकी हैं कई जगे पर तो बहुत गर्मी हो गई है हमारे हम अभी टेमपिचर अंडर 30 है तो सर्दियों के जाने से सर्दियों वाले फूल भी चले जाएंगे कुछ समय और गर्मियों में गर्मियों के हमको फुलवारी त्यार करनी पड़ेगी उनकी पौध त्यार करनी पड़ेंगी यह नडशरी से लाएंगे तो जैसा भी इसी उसमें मैं आज आपको गर्मियों में लगाए जाने वाले पौधों के बारे में बताऊंगी तो सबसे पहले हम स और इस आग सेकिन है यह जीनिया यह भी समर में खुब फ्लाविंग करता है इसके बाद इसमें आएगा यह देखिए यह है कॉस्मोस यह कई रंग मैं मिलता है फ्लाल मेरे पास तो यह पीला रंग है और अभी कुछ समीम ने इसकी स्रीडलिंग लगा भी दी है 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 एक गौमफरिना है इसमें सुबरी सुपारी फ्लावर भी कहते हैं और इसके अंदर चोटे-चोटे अलम कलरण के फ्लो आते हैं गर्मियों ड़्लो १ो यह भी समर में बहुत फ्लावरिंग करता है यह देखिए मैंनत तो बड़े-बड़े पौधर हो गई है मेरी तो अपते यार यह पार्चुलका है यह समर में बहुत फ्लावरिंग करता है इसे नाइन नो क्लॉक भी कहते हैं इसकी तो बस एक छोटी से कटिंग आप लगा है और यह बहुत छोटी कटिंग से यह सीड से भी ग्रो होता है पर इसको कटिंग से लगाना बहुत आसान होता है यह समर बरविना है यह भी कटिंग से लगा जाता है और इस पर गर्मियों में बहुत फ्लावरिंग होती है एक बिंटर बरविना होता है वो तो अब खतम हो तरे पर्सलेन पर फ्लाूबरिंग भी शुरू हो गई हैं ये शत्त पर रखे हुए हैं और ये लाश्टेरु के प्लान्ट्स हैं किसी गम्ले में बच्फे हुए थे उनीपर ये फ्लावरिंग नेस्ट प्लांट है morning glory इसपर नीले और pink कलर्ड की flowers आती है यह बेल नुमा प्लांट होता है और यह गर्मी में बहुत flowering करता है नेस्ट प्लांट है और आसानी से cutting से गुरुकिए जाने वाला baby sunrose प्लांड यह देखिए इसपर a hybrid और देसी विंका भी होता है, देसी विंका सफेध और दूसरा एक कलर होता है, light color दूसरा nest यह हमती है उस पर पर मिलते हैं और यह जो hybrid वाला आता है, यह बहुत सारी colors में आता है, जो देसी विंका है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी, यह hybrid विंका है इसे ग्रोपीजी आप देशी विंका सफेद कलर का देशी विंका परपल कलर का इसके भी बहुत आसने से बीच जहां भी गिरे होते हैं तो उन में से बीच जर्मिनेट होके प्लांट्स बन जाते हैं उनको आप जगर जगर लगा सकते हैं यह बहुत आसने से मिलता है इसको आप घर के बाहर भी लगा सकते हैं देशी विंका को यह बाहर जो है इनको गाय बगरे भी नहीं खाती है यह देखिए देशी पिंका है घर से बाहर लगा हुआ है कोई केर नहीं होती है और देखिए इसमें कित्ती फ्लावरिंग आई है यह देखिए कैननली का प्लांट है यह मेरे पास लास्ट यह कंद बची हुई थी उनसे ही ग्रो हो गया है इसको कहीं से आप एक बार इसकी एक बल्ब लगा देंगे तो यह उस समय फ्लावरिंग करेग और यह हर साल अपने उत्फिर से उग्याते हैं नेस्ट प्लांट गर्मियों में बिना किसी केर के फूप फ्लावरिंग करने वाला जिसमें आपको कोई खाद ने देनी है कुछ नी देना बस दो टाइम पान देना है यह है मेक्सिकम बिटोनिया यह तीन कलर में मिलता है यह एक इसमें मेरे पास जो है यह बिलू कलर की फ्लावर्स आते हैं एक पिंक है और एक होता है वाइट जिसकी इसकी हाइबर बेराइटी भी आने लग गई है पर इसको आप ध्यान से लगाएं ऐसी जगर लगाएं क्योंकि इसके जो बीज गिरते हैं इसकी जब करता है बिना किसी कीर के दोस्तों आज मैंने आपको समर्म उगाये जाने वाले कुछ पोढ़ों के बारे में बताया समर्म वाले पोढ़े कुछ एन्वल होते हैं कुछ पैरीनियाल होते हैं एन्वल मतलब जो आप इधर बोएंगे और इनकी फ्लावरिं धरी होगी और इसक कौधा पूरी साल तक बचा रहेगा तो उसके लिए आपको फिर मैं दुबारा बताऊंगी जब दोस्तों अभी इसके अलाबा आप वोएं बालसम सिलोशिया कोचिया यह प्लांट मेरे हान अभी नहीं है यह अभी आजकल लॉकडाउन भी चल रहा है कोचिया के प्लांट तो सब्सक्राइब एक दम फ्टक करते हैं तो आपके अभी गर्मियों करेगा एक इसके बाद दुबारा करेगा पूचिया जो है इसमें फ्लावर्स नहीं होते हैं पर यह गर्मियों के लिए बहुत अच्छा पादा है इसमें चाइसे बहुत ज्यादा त्यादा उसको प्रवाइब दोस्तों आज मैंने आपको बहुत सारे गर्मियों में बगाई जाने वाले पॉधों के वारे में बता दिया है अगल कोई रहे गया होगा तो आप मुझसे पूछ लीजेगा और फिर कल सेकंड पार्ट में आपको और पॉधों के बारे में बताऊंगी और इसके साथ ही नमस्कार आपको से फिर मिलते हैं नेस्ट वीडियो में